दोस्तों, मैं Razique Ali Shah, अमरावती, महाराष्ट्र, जय जवान जय किसान, Dhanwantari distributor private limited की ओर से जैविक खेती भूमि सुधार अभियान के तहत गेहूं की खेती में RPS 76 की उपयोग विधि बताने वाला हूं। इस RPS 76 के अंदर नेचुरल कंटेंट जो है ना, ऑर्गेनिक कार्बन है, ह्यूमिक है, फुल्विक है, सोडियम है, नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, कैल्शियम है, सल्फर है, बोरान है, जिंक है, मैग्नीशियम है, एमोनियम नाइट्रोजन है, ऑर्गेनिक नाइट्रोजन है, मैग्नीशियम, अदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, इसमें छिहत्तर प्रकार के घटक मौजूद है। दोस्तों, सबसे पहले हमें ढाई सौ एम एल RPS 76 liquid से हमारे एक एकड़ की बिजवाई का उपचार, बीज उपचार करना है। एक लीटर RPS 76 liquid लेकर पचास किलो काली रेत में मिलाकर बोने से पहले पूरे खेत में इसे, एक एकड़ खेत में इसे फेंकना है, जिससे हमारी जो मिट्टी है ना वो पूरी तरह से उपजाऊ बन जाएंगी। हमें अपने खेत में पहले पानी देने के समय पाँच किलो RPS 76 ग्रेन्युअल खाद इसको डालना है, उसके बाद ही हमें इसमें इस खेत में पानी देना है। जो किसान दूसरा पानी दे सकता है वो केवल बगैर कुछ डाले ही दूसरा पानी अपनी फसल को दे सकता है, कुछ नहीं डालना है। जब गेहूं की फसल 40 से 45 दिन की हो जाएंगी तब RPS 76 पचास एम एल प्रति पंप के अनुसार 15 लीटर के पंप में इससे छिड़काव करना है, जिससे हमारी फसल की पानी की पूर्ति पूरी होगी और ज़मीन में नमी बनी रहेगी। दोस्तों, जब हमारी फसल पैंसठ से सत्तर दिन की हो जाएंगी तब भी हमें पचास एम एल प्रति पंप के अनुसार पंद्रह लीटर के पंप में इसका छिड़काव RPS 76 का छिड़काव करके इसे अपनी फसल में उपयोग में लाना है। बेहतरीन रिजल्ट आएगा। हंड्रेड परसेंट जैविक खेती इस विधि के अनुसार किसान तीस परसेंट यूरिया खाद चाहे तो इसे इसमें उपयोग कर सकता है। इसी तरह अपने एक एकड़ की फसल में RPS 76 liquid, RPS 76 granule का उपयोग ऐसे करना है। RPS 76 एक हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। इससे हमारी फसल को किसी भी किस्म का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों, RPS 76 liquid, RPS 76 granule आप अपने किसी भी किस्म की फसल में इसका प्रयोग कर सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। RPS 76 एक नंबर भारत का एकमात्र ऐसा प्रोडक्ट है जिसे हर किस्म की, सभी किस्म की ज़मीन पर उपयोग करके इसे इस भारतवर्ष में हमारे कंपनी के CMD doctor Ramesh Patil sir ने हमें दिया है। ये हर ज़मीन पर उपयोग करने के बाद इस प्रोडक्ट को इको सर्ट सर्टिफिकेट प्रदान हुआ है। दोस्तों, हमारा चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।